नमो नारायण। संक्षिप्त वाल्मीकि रामायण भाग 22। भरत राम से मिलने चित्रकूट क्यों गए थे? भरत द्वारा राम के पास वन में जाने का विचार। जब कैकेयी ने वरदान मांगा तब भरत शत्रुघ्न अपने राज्य में नहीं थे। यहाँ आने के बाद उन्हें पिता की मृत्यु और भाइयों के वनवास का पता चला। दिवंगत राजा दशरथ के अंतिम संस्कार संपन्न हो जाने के बाद राज्य के सभी उच्च अधिकारियों ने एक सभा बुलाया जिसमें भरत को राजा बनाने का प्रस्ताव रखा गया। ये प्रस्ताव सर्वसहमति से पास हुआ, लेकिन भरत ने इसे धर्म विरुद्ध और अनुचित बताया कि बड़े भाई के रहते छोटे का राज्याभिषेक हो। उन्होंने राम के बदले स्वयं वन में रहने और राम को राजा बनाने का प्रस्ताव दिया। ये सहमति बनी कि भरत अपने सगे संबंधियों, उच्चाधिकारियों और सैनिकों के साथ वन में जाएंगे। वहीं राम का राज्याभिषेक होगा। सभी मिलकर राम को वापस अयोध्या आने के लिए मनाएंगे। राम के पास जाने की तैयारी। इस बार राम को लाने के लिए भरत के साथ राजपरिवार से सभी सदस्य, सभासद, सेना, नगरवासी इत्यादि के भी साथ जाने का निर्णय था। सबको ले जाने का कारण ये था कि सबके कहने पर शायद राम अपना निर्णय बदल ले और अयोध्या लौट आए। सुरक्षा के लिए सेना थी, पर इतने सारे लोगों के जाने के लिए विशेष प्रशासनिक प्रबंध की जरूरत थी। सबके लिए भोजन, आवास आदि की व्यवस्था होनी थी। रास्ते अच्छे चाहिए थे। इसी तैयारी के तहत अयोध्या से कोसल जनपद की सीमा पर स्थित गंगा तट के लिए राजमार्ग का निर्माण कार्य का आदेश हुआ। ये जिम्मेदारी शत्रुघ्न को दी गई। भरत ने अपने को राम का मंत्री और सेवक मानते हुए किसी भी प्रकार के राजकीय चिन्ह धारण नहीं किया। राजा के लिए बजने वाले प्रातःकालीन मंगल वाद्य को भी उन्होंने अपने लिए नहीं बजने दिया। भरत का राम से मिलने के लिए यात्रा। समस्त तैयारी कर भरत और शत्रुघ्न काफिले के साथ राम से मिलने के लिए निकले। उनके साथ सभी रानियां, गुरु, मंत्री, सभासद आदि थे। उद्देश्य था राम को वापस लौटने के लिए मानना। अगर फिर भी राम लौटने के लिए तैयार नहीं होते तो लक्ष्मण की तरह भरत भी राम के साथ वन में रहते। भरत के साथ इस काफिले की यात्रा सुबह में शुरू हुई। यात्रा का मार्ग वही था जो राम का था। राम के साथ गंगा तक जाने वाले सुमंत्र भी इनके साथ थे। राम की तरह ही पहली रात इन लोगों ने श्रृंगावरपुर में गुजारी। निषादराज गुह से भरत का मिलना। भरत के साथ सेना देखकर गुह को उनकी मंशा पर संदेश हुआ, लेकिन बाद में मिलने पर जब उन्होंने जाना कि वे राम को मनाने के लिए जा रहे हैं, तो उन्होंने उन सबका आतिथ्य किया। राम के मित्र और सहायक जानकर भरत भी उनसे बड़े प्रेम से मिले। राम और सीता ने जिस शैया पर विश्राम किया था उसे देखकर सभी भावुक हो गए। भारद्वाज मुनि से भरत का मिलना। गुरु की सहायता से सबने गंगा पर किया। अगले दिन वे सब प्रयाग में भारद्वाज के उसी आश्रम में पहुंचे जहां राम रुके थे।
पहले दोनों भाई अकेले ही गए, लेकिन मुनि के कहने पर सेना सहित सब लोगों को बुलाया। मुनि ने अपने तप बल से सबके लिए अच्छे भोजन और आवास की व्यवस्था किया। पारस्परिक परिचय, कुशल मंगल आदि बातों के बाद भरत के पूछने पर भारद्वाज ने चित्रकूट का पता बता दिया जहां राम रह रहे थे। राम को चित्रकूट जाने की सलाह और रास्ते की जानकारी दी थी, इसलिए उन्हें पता था कि राम कहाँ गए थे। सुबह होने पर भरत अपने विशाल समूह के साथ चित्रकूट के लिए चल पड़े। भरत का चित्रकूट पहुंचना। इधर चित्रकूट में राम, लक्ष्मण और सीता मंदाकिनी के किनारे घूमने के बाद एक जगह बैठे हुए थे, तो उन्होंने वन के पशु पक्षियों के भागते हुए देखा। दूर से कोलाहल और धूल भी दिख रहा था। इस तपोवन में शिकार या युद्ध के लिए किसी राजा का आना तर्कसंगत नहीं था, इसलिए राम ने लक्ष्मण से वस्तुस्थिति देखने के लिए कहा। लक्ष्मण ने जब एक ऊंचे शाल वृक्ष पर चढ़कर देखा तो ध्वजा से पहचान गए कि यह भरत की सेना थी। सेना के साथ भरत को देखकर उनके नियत पर संदेह के कारण उन्हें कुछ रोष हुआ, लेकिन फिर राम के समझाने पर वे शांत हो गए। इधर भरत ने भी इतनी सेना के साथ तपोवन में जाना उचित नहीं समझा, इसलिए पहाड़ के नीचे शिविर लगाकर सबको वहीं ठहरा दिया। भरत, शत्रुघ्न और गुह के साथ पैदल ही राम के आश्रम की खोज करते हुए बढ़े। सुमंत्र भी पीछे पीछे आने लगे। राम भरत मिलन। आश्रम से निकलने वाले धुआं और हवन की लकड़ियों, मार्गबोधक चिन्ह आदि से वे जंगल के बीच मनुष्य ऋषियों के वास स्थान को पहचान गए। इन्हीं स्थानों में रोते हुई कि उनके भाई राजा के पुत्र होकर यहाँ रह रहे हैं, वे अपने भाई का आश्रम ढूंढने लगे। एक पर्णकुटी में धनुष बाण आदि अस्त्रों के साथ यज्ञ वेदी आदि देखकर वे पहचान गए। वहीं उन्होंने जटा और मुनियों सा वस्त्र पहने अपने भाई राम को देखा। भाई राम को देखते ही भरत शोक से विलाप करते हुए उनकी ओर दौड़े। वे राम के पैर छूना चाहते थे, लेकिन उससे पहले ही भावातिरेक के कारण धरती पर गिर गए। आंसुओं से उनका गला रूंध गया। वे हा आर्य के अतिरिक्त कुछ और नहीं बोल सके। शत्रुघ्न ने भी रोते हुए राम को प्रणाम किया। राम ने उठाकर दोनों भाइयों को सीने से लगा लिया। फिर लक्ष्मण, निषादराज गुह और सुमंत्र भी मिले। इन परम वैभवशाली चारों राजकुमारों को वन में इस तरह देखकर स्थानीय वनवासी भी भावुक हो गए। भरत द्वारा राम को पिता की मृत्यु की सूचना और राजा बनने की विनती। परस्पर हालचाल जानने के बाद राम ने भरत से उनके आगमन का प्रयोजन पूछा।
भरत ने उनसे राज्य ग्रहण करने की विनती की, लेकिन राम ने मना कर दिया। अब भरत ने उनसे पुनः विनती करते हुए पिता की मृत्यु के विषय में बताया। राम, लक्ष्मण और सीता द्वारा पिता के लिए पिंडदान। पिता की मृत्यु का समाचार सुनकर राम लक्ष्मण रोने लगे। कुछ देर रोने और शोक व्यक्ति करने के बाद वे सभी मंदाकिनी तट पर आए। वहां दोनों भाई और सीता ने पिता को जलांजलि देने के बाद उनके लिए इंगुदी फल के पिसे हुए गूदे में बेर का फल मिलाकर पिंडदान किया। अन्य अयोध्यावासियों का राम लक्ष्मण से मिलन। मंदाकिनी नदी के किनारे पिता को पिंड देते हुए वे सब रो पड़े। रोने की इस आवाज से पर्वत के नीचे शिविर में रुके हुए उनके सैनिकों ने समझ लिया कि भरत राम से मिल गए हैं। वे सब पैदल ही आवाज की दिशा में नदी की ओर भागे। यद्यपि राम को अभी घर से आए अधिक दिन नहीं हुए थे, तथापि लोगों को लग रहा था कि कितने वर्षों से उनसे नहीं मिले थे। सब अधीर होकर उनकी आश्रम की तरफ जाने लगे। कुछ लोग जल्दी के लिए सवारी से भी आने लगे। इससे उस क्षेत्र में तीव्र कोलाहल होने लगा। पशु पक्षी डरकर इधर उधर भागने लगे। कुलगुरु वशिष्ठ के साथ माताएं भी आ गईं। यथायोग्य परस्पर मिलन के बाद सब वहीं मंदाकिनी नदी के तट पर एक जगह बैठे।